हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Jharkhand Update. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। और आज के इस सेशन में हर दिन की तरह देखते हैं Jharkhand Current Affairs से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को। दोस्तों इस वीडियो में पांच प्रश्न हैं और एक अभ्यास प्रश्न जिसे मैं अंत में पूछूंगा। उस अभ्यास प्रश्न का जवाब आपको कमेंट में देना है और नेक्स्ट वीडियो में उसका विवरण यानी व्याख्या आप देख पाएंगे। शुरू करते हैं पिछले प्रश्न में पूछे गए अभ्यास प्रश्न का। आइए जानते हैं वह अभ्यास प्रश्न क्या था जिसे व्याख्या भी करेंगे। दोस्तों झारखंड में मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों से दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों के लिए किस योजना के तहत ऋण की व्यवस्था की जाएगी? Birsa student credit card scheme, Guruji student credit card scheme, Ekka student credit card scheme अथवा option D Tana student credit card scheme. दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है option B Guruji student credit card scheme के तहत दसवीं और बारहवीं में पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों को इस योजना के तहत ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके बारे में। आपको बता दें कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में शिक्षा को विस्तार देने के लिए और इस क्रम में दसवीं और बारहवीं पास गरीब परिवार के विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा के अवसर देने के लिए Guruji student credit card scheme को शुरू करने की योजना बना रही है। आपको बता दें कि इसके तहत सरकार 200 करोड़ रुपए के कॉर्पस फंड भी बनाएगी। योजना का उद्देश्य की बात करें तो झारखंड राज्य के बच्चों के अच्छे शिक्षण संस्थानों में पढ़ने के लिए उन्हें वित्तीय मदद उपलब्ध कराना इस Guruji student credit card scheme का मुख्य उद्देश्य है। आपको बता दें कि झारखंड में मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों से दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई करने वाले और साथ ही डिप्लोमा छात्रों के लिए वे जो दसवीं उत्तीर्ण कर चुके हैं के लिए विद्यार्थियों के लिए ऋण की व्यवस्था इस योजना के तहत की जाएगी। इसी उद्देश्य से इस योजना को शुरू करने का निर्णय सरकार ने लिया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Jharkhand Current Affairs से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट पांच प्रश्नों को। शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। आज का पहला प्रश्न है, झारखंड हाईकोर्ट ने किस जिले में हुए अग्निकांड के मामले में स्वतः संज्ञान लेते हुए पूरे मामले की जांच के लिए दो कमेटी का गठन किया है? Option A Dhanbad, option B Bokaro, option C Ranchi अथवा ऑप्शन डी गिरिडीह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धनबाद। दोस्तों आपको बता दें कि झारखंड हाईकोर्ट के acting chief justice Aparesh Kumar Singh व जस्टिस दीपक रोशन की अदालत ने धनबाद में हुए अग्निकांड के मामले में स्वतः संज्ञान लिया है और इस पर सुनवाई की है। इस पूरे मामले की जांच के लिए दो कमेटी का गठन भी कर दिया गया है। आपको बता दें कि हाल ही में धनबाद के जोड़ा फाटक शक्ति मंदिर रोड स्थित आशीर्वाद अपार्टमेंट में आग लग जाने की घटना के कारण चौदह लोगों की मृत्यु हो गई थी। मुख्यमंत्री ने मृतकों के परिजनों को चार लाख रुपया मुआवजा राशि देने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि शहर के शहर में महज दो हफ्ते के भीतर दो भयंकर अग्निकांड हुए हैं। इससे पहले सीसी हाजरा हॉस्पिटल में अगलगी की घटना में छह लोगों की मौत हो गई थी, जिसमें दो डॉक्टर पति पत्नी दोनों शामिल थे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के दूसरे प्रश्न को। झारखंड में औसत मातृत्व मृत्यु दर यानी एमएमआर मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट वर्तमान में कितना है? इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी अथवा इक्यानवे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए इकसठ। आपको बता दें कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति यानी नेशनल हेल्थ पॉलिसी के तहत जननी एवं शिशु सुरक्षा को लेकर भारत सरकार द्वारा तय मानकों को झारखंड ने आठ वर्ष पहले ही पूरा कर लिया है। आपको बता दें कि झारखंड ने मातृत्व मृत्यु दर यानी एमएमआर मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, शिशु मृत्यु दर आईएमआर यानी इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, नवजात मृत्यु दर एनएमआर यानी नियोनेटल मॉर्टेलिटी रेट के मामले में सतत विकास लक्ष्य को न सिर्फ तय समय से पहले हासिल कर लिया है बल्कि राष्ट्रीय औसत से भी झारखंड आगे निकल गया है। आइए इसके बारे में भी आपको डिटेल में बताते हैं। आपको बता दें कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के तहत 2030 तक एमएमआर का राष्ट्रीय औसत 90 लाने का लक्ष्य था, जबकि झारखंड में यह अभी ही औसत इकसठ पहुंच चुका है, जबकि राष्ट्रीय औसत यह 112 है। यानी प्रति एक लाख जीवित बच्चों के जन्म पर राष्ट्रीय स्तर पर जहां 112 माताओं की मृत्यु हो जाती है, झारखंड में सिर्फ इकसठ माताओं की ही मृत्यु होती है। यह स्थिति नवजात की मृत्यु का है। 2030 तक आईएमआर 26 पर लाना था, जबकि नेशनल आईएमआर यानी राष्ट्रीय इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट 28 की तुलना में झारखंड का आईएमआर 25 है। वहीं संस्थागत प्रसव की बात करें तो झारखंड इसमें भी अव्वल है। दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र होने के बावजूद जननी एवं शिशु सुरक्षा के अन्य मानकों के साथ साथ संस्थागत प्रसव में भी झारखंड राष्ट्रीय औसत से आगे निकल चुका है। आपको बता दें कि वर्तमान में इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी का राष्ट्रीय औसत यानी प्रतिशत में इकसठ दशमलव नौ है, वहीं झारखंड का प्रतिशत सत्तर पहुंच चुका है। यानी सौ में सत्तर महिलाओं का प्रसव किसी न किसी अस्पताल में हो रहा है, जबकि एसडीजी के तहत 2030 तक इसे पंचानवे लाने का लक्ष्य है।
दोस्तों चलिए अब देखते हैं आज के नेक्स्ट प्रश्न को। आज का नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड के बेतला नेशनल पार्क से किस जानवर के लुप्त होने की खबर आई है? हिरण, कोइया, सांभर अथवा हाथी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कोइया। झारखंड के बेतला नेशनल पार्क में करीब 200 की संख्या में पाए जाने वाले वाइल्ड डॉग्स, जिसे लोकल भाषा में कोइया कहते हैं, लुप्त होने की खबर आई है। आपको बता दें कि 2010 के बाद से इन्हें नहीं देखा गया है। 1974 में पलामू टाइगर रिजर्व की स्थापना के समय से ही बेतला नेशनल पार्क में वाइल्ड डॉग्स यानी कोइया की लगातार उपस्थिति रही थी और विशेषज्ञों की माने तो विशेषज्ञों के अनुसार रैबीज़ के कारण इन कोइया लुप्त हो गए हैं और इनकी मृत्यु हो गई है। बेतला नेशनल पार्क में पाए जाने वाले वाइल्ड डॉग्स को स्थानीय भाषा में कोइया कहा जाता है। अब लुप्तप्राय प्रजाति के रूप में घोषित हो गया है। वर्ष 2010 के बाद तक अब तक उन्हें नहीं देखा गया है। दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के नेक्स्ट प्रश्न को। केंद्र सरकार ने 2023-24 के बजट में झारखंड में रेलवे के बुनियादी ढांचे के पुनर्विकास के लिए कितनी रकम देने की घोषणा की है? 1271 करोड़ रुपए, 2271 करोड़ रुपए, 4271 करोड़ रुपए अथवा 5271 करोड़ रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 5771 करोड़ रुपए। दोस्तों आपको बता दें कि झारखंड को केंद्र सरकार की तरफ से अमृत रेल योजना के तहत 5271 करोड़ रुपए के सौगात मिली है। राज्य के रेलवे बुनियादी ढांचा का बढ़ाने के लिए यह आवंटन किया गया है। इस राशि से झारखंड के संतावन रेलवे स्टेशनों का स्टेशनों का पुनर्विकास किया जाएगा। इस लिस्ट में धनबाद के 30 स्टेशन शामिल हैं। आपको बता दें कि इसके अलावा 100 किलोमीटर के शहर को जोड़ने के लिए वंदे मेट्रो प्लान के तहत ट्रेन चलाई जाएगी। एक बात और नोट कर लीजिए कि वित्त मंत्री ने वर्ष 2023-24 के लिए भारतीय रेलवे के लिए 2.40 लाख करोड़ रुपए का आवंटन की घोषणा की है। यानी रेलवे के लिए कुल बजट 2,40,000 करोड़ है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अब नेक्स्ट प्रश्न को। आज का पांचवा नंबर प्रश्न है, झारखंड में पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा कब से कब तक आयोजित किया गया? 1 दिसंबर 2022 से 14 दिसंबर 2022, 1 जनवरी 2023 से 14 जनवरी 2023, 15 जनवरी 2023 से 30 जनवरी 2023 अथवा 1 फरवरी 2023 से 14 फरवरी 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, यानी झारखंड में पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा 1 फरवरी 2023 से 14 फरवरी 2023 तक मनाया जा रहा है।
आपको बता दें कि राज्य में अन्य अन्न के अधिकार से वंचित जरूरतमंद लाभुकों को राशन कार्ड उपलब्ध कराने की गति में तेजी लाने के लिए पीडीएस एम्पावरमेंट फोर्टनाइट यानी पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा का आयोजन किया गया है। इसका आयोजन 1 फरवरी 2023 से 14 फरवरी 2023 तक चलेगा। मुख्यमंत्री के आदेश पर न सिर्फ पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा का आयोजन किया जा रहा है, बल्कि आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत लाभुकों के ई केवाईसी के माध्यम से तेजी से निःशुल्क आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए भी निर्देशित किया गया है। सभी प्रज्ञा केंद्रों को हर दिन कम से कम 50 योग्य परिवारों के रजिस्ट्रेशन का लक्ष्य रखा गया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। दोस्तों, आज का अभ्यास प्रश्न है, वर्तमान में झारखंड उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? न्यायमूर्ति रवि रंजन, न्यायमूर्ति रत्नाकर भेंगरा, न्यायमूर्ति अनिल कुमार चौधरी अथवा न्यायमूर्ति अपरेश कुमार सिंह। दोस्तों, इस प्रश्न का जवाब आप कमेंट में दे सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक जुड़े रहिए Jharkhand Update के साथ। धन्यवाद।